नमस्कार दोस्तों, मैं ज्योति आप सभी को prakriti ke close चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, यूँ तो कुदरत ने बेहद ही खूबसूरत खूबसूरत पौधे बनाए हैं, तो हर गार्डनर की चाहत होती है तो वो अपने गार्डन में सारे पौधों को ऐड करे। लेकिन Monsoon एक ऐसा सीज़न होता है जिसमें हम लोग cutting से खूब सारे ढेर सारे पौधे मल्टीप्लाई कर सकते हैं, वो भी मुफ्त में। तो किसी फ्रेंड के यहाँ से या पार्क से जाकर हम लोग इन cutting का जुगाड़ कर सकते हैं। तो तो आज की वीडियो में मैं आप सभी को cutting लगाने का सही तरीका, कैसे उसे लगाना है, क्या करना है, कैसी सॉइल लेनी है, सब कुछ बताऊंगी, तो बने रहिए वीडियो पर। तो दोस्तों, ये खूबसूरत सा आप गौरी चौरी का येलो बेल टिकोमा का पौधा देख रहे हैं। खूबसूरत फूल भर भर कर गुच्छों में इसमें खिलते हैं, काफ़ी खूबसूरत होता है। तो Monsoon में इसकी cutting बहुत ही आसानी से लग जाती है। वैसे तो साल भर इसकी cutting लगा सकते हैं, लेकिन Monsoon एक ऐसा सीज़न होता है जहां हार्डवुड cutting को काफ़ी आसानी से लगाया जाता है। तो cutting लगाने से पहले हमें सबसे पहले इसकी मोटाई देखनी है कि वो कैसी है, थिकनेस किस तरह की है cutting की। तो आपको जैसी भी cutting मिले, वैसे तो आइडियल पेंसिल नुमा ही cutting होता है, लेकिन जैसी cutting मोटी पतली आपको मिले आप सबको लगाइए। तो इस तरह से तिरछी कट देना है, 45 डिग्री एंगल पे कट देना है और 3 से 4 इंच की cutting हमें रखनी है, इससे ज़्यादा लंबी cutting हमें नहीं लेना है। और cutting सीधी रखनी है, उल्टा ना हो जाए इसका ध्यान रखना है। तो नीचे स्क्रैच आप ज़रूर कर दीजिएगा हल्का सा, ताकि उसकी पहचान भी हो सके और आपको उसकी रूटिंग करवाने में भी आसानी हो। तो cutting लगाते समय उसमें एक्स्ट्रा पत्तियों को हमें नहीं रखना है और हमें खूब सारी cutting लगानी है। कोशिश करें 4-5 cutting अगर बन जाए तो 4-5 cutting हमें लगानी है। और cutting को रेडी करने के बाद हमें उसे पानी में डालते जाना है, जिससे उसका मॉइस्चर लॉस नहीं हो। और उसको रूटिंग हार्मोन लगाना है, या तो एलोवेरा जेल लगा ले cutting में, या फिर आप रूटिंग हार्मोन कोई सा भी ले ले। मेरा रूटेक्स कंपनी का रूटिंग हार्मोन मैं लगा रही हूँ, क्योंकि ये पौधा मेरे गार्डन में नहीं है तो मैं रिस्क नहीं लेना चाहती हूँ, इसीलिए रूटिंग हार्मोन का प्रयोग कर रही हूँ। तो एक वेल ड्रेन मिट्टी हमें लेनी है 50% गार्डन सॉइल और 50% सैंड में, और किसी टूल की मदद से छेद बनाने के बाद वन बाई वन सारे cutting को लगा दें अच्छे से और दबा दें और वाटरिंग कर दें। नेक्स्ट दोस्तों, ये जो देख रहे हैं ये खूबसूरत सा पाउडर पफ का पौधा है। इसके फूल बड़े ही खूबसूरत और मनमोहक होते हैं। इसकी दो वैरायटी होती है, टॉल और ड्वार्फ, तो दोनों वैरायटी बेहद ही खूबसूरत होती है।
ये टॉल वाली वैरायटी है, ड्वार्फ वाली की पत्तियां थोड़ी चौड़ी-चौड़ी होती हैं और पाउडर के पफ के जैसा ही इसके फूलों का आकार होता है, तो इसीलिए इसका नाम पाउडर पफ प्लांट रखा गया है। काफ़ी खूबसूरत होता है दोस्तों ये फूल, और बहुत ही आसानी से cutting से ये लग जाता है। तो इस तरह की cutting मुझे मिली है। तो पेंसिल नुमा cutting तो सबसे आइडियल होता है, लेकिन पतली cutting भी हमें ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। और बहुत लंबी cutting नहीं लेनी है, तीन से चार इंच की cutting लेनी है। और cutting में पत्तियों को मत रखिएगा, जिससे कि प्लांट को ज़्यादा एक्स्ट्रा स्ट्रेस ना पड़े। फिर नीचे की भाग को हमें स्क्रैच करना है, जिससे कि रूटिंग करवाने में काफ़ी आसान होती है। तो स्क्रैच करने के बाद उसे 45 डिग्री एंगल पे कर दीजिए और एक्स्ट्रा पत्ती को हटा दे। देखिए इस तरह से स्क्रैच करना है, इस तरह से आराम से स्क्रैच करिएगा, बहुत ज़्यादा उसकी टिश्यू को डैमेज मत करिएगा, बस ऊपरी लेयर करिएगा। और फिर इस तरह से उसे पानी में रख दे जिससे मॉइस्चर लॉस नहीं हो। अब दूसरी cutting को भी हम लोग रेडी कर लेते हैं, पत्तियों को रिमूव करते जाए, ज़्यादा पत्तियों को हमें नहीं रखना है। फिर एक अच्छी वेल ड्रेन पॉटिंग मीडिया में हमें इसे cutting को लगानी है, तो उसकी जो रूटिंग होने में बहुत ही जल्दी मदद मिलती है। तो रूटेक्स हम लोग इसलिए लगाते हैं क्योंकि Monsoon का समय है, वैसे तो कोई भी cutting आसानी से ग्रो हो जाती है, लेकिन ओवर वाटरिंग का डर होता है, इसलिए रूटेक्स लगा देने से इसमें फंगस वगैरह लगने का डर नहीं होता है। अगर आपके पास रूटेक्स ना हो तो एलोवेरा का जेल ज़रूर लगा लें। एलोवेरा की पत्तियों को काट कर उसकी अंदर डिप कर कर उसके बाद cutting लगाएं। ये मैंने कई बार आप लोगों को वीडियो में शेयर करी है। और cutting लगाने के बाद उसमें पानी ज़रूर दे दें और cutting को हिलाना नहीं है, छायादार जगह में हमें रखनी है। नेक्स्ट दोस्तों, ये मुसांडा का आप लोग देख रहे हैं, बहुत ही खूबसूरत होता है, बहुत ही खूबसूरत फूलों का पौधा होता है। इसकी पत्तियां बहुत ही कलरफुल, डिफरेंट डिफरेंट कलर और शेड्स में ये आते हैं। अगर आप इसे अपने गार्डन में लगाएंगे तो आपके गार्डन में चार चांद लग जाएगी। तो क्यों ना इसे मुफ्त में हम लोग cutting के थ्रू मल्टीप्लाई करें। तो मुसांडा की एक cutting मैंने ली है। तो इस तरह से देखिए, पत्तियों को हम लोग एक्स्ट्रा इसलिए नहीं रखते हैं कि cutting के ऊपर ज़्यादा लोड ना पड़े। एक आधा पत्तियां आप लोग छोड़ सकते हैं, जिस फोटोसिंथेसिस में मदद मिलती है। तो 45 डिग्री एंगल पर कट ज़रूर करना है और वहीं से ठीक नोड एरिया के नीचे से रूटिंग स्टार्ट होती है। रोड नोड एरिया के नीचे से एक नेचुरल रूटिंग हार्मोन निकलता है, जिससे रूटिंग करवाने में काफ़ी मदद मिलती है। तो पतली और मोटी सब तरह की cutting मैं लगा रही हूँ, ट्राई कर रही हूँ कि किसकी रूटिंग जल्दी निकलती है। वैसे तो पतली cutting की जड़ें जल्दी निकलती हैं, लेकिन मोटी cutting की जड़ें निकलने के बाद उसके चलने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, क्योंकि कई बार cutting लगने के बाद भी वो मर जाता है। तो cutting लगाने के बाद हमें ये ज़रूर ध्यान रख लेना है कि cutting हिले डुले नहीं और ऐसी जगह हमें रखना है जहाँ से आना जाना कम होता हो, क्योंकि वो एकदम गार्डन का साइड पार्ट में हमें रखना है और एकदम झुंड बनाकर रखना है। cutting को भी अकेले अकेले नहीं रखना है, किसी बड़े पॉट के नीचे रखें, पेड़ की छाया के नीचे रखें। नेक्स्ट दोस्तों, ये मिनी चांदनी का पौधा आप लोग देख रहे हैं। मिनी चांदनी का फूल बहुत ही खूबसूरत छोटे छोटे से चांदनी के फूलों के जैसा ही होता है, पर इसकी साइज़ थोड़ी छोटी होती है, इसकी पत्तियाँ भी छोटी होती है, इससे बोनसाई क्रिएट किया जाता है और cutting से काफ़ी आसानी से Monsoon के टाइम में लग जाता है। वैसे तो साल भर आप इसकी एयर लेयरिंग वगैरह करके भी इसकी cutting लगा सकते हैं। तो इस तरह से देखिए बहुत सारी cutting आपको लगानी है और 45 डिग्री एंगल पे कट करिएगा, एक्स्ट्रा ब्रांचेस को हटा दीजिएगा। कोशिश करिएगा कि सीधी सीधी cutting ही लगाएं और तीन से चार इंच की cutting लगानी है, भुरभुरी सॉइल में लगानी है, फिफ्टी परसेंट गार्डन सॉइल और फिफ्टी परसेंट रिवर सैंड में मिलाकर हमें लगाना है। अभी कोकोपीट हमें नहीं देनी है क्योंकि कोकोपीट मॉइस्चर को मेंटेन करके रखे हुए रहती है। तो नीचे से देखिए स्क्रैच कर दिया है क्योंकि ये हार्ड वुड cutting है। हार्ड वुड cutting में स्क्रैच करेंगे तो रूटिंग करवाने में बहुत ही आसानी होती है इस तरह से। तो सारी cutting को वन बाई वन रेडी करना है। दोस्तों हार्ड वुड cutting हम लोग उसे कहते हैं जिसमें ब्राउन पॉट अधिक दिखता है। तो हार्ड वुड cutting को लगने में थोड़ी सी टाइम अधिक लगती है। तो इस तरह से स्क्रैच करने से दो फ़ायदा होता है जो मैंने वीडियो में बताई ही है। तो पानी दे दीजिए आप जिस भी पॉटिंग मीडिया में लगाएंगे, यानी कि फिफ्टी परसेंट गार्डन सॉइल और फिफ्टी परसेंट रिवर सैंड यानी कि भुरभुरी सॉइल में हमें लगाना है। और रूटेक्स का इस्तेमाल हम लोग इसलिए करते हैं ताकि पानी cutting में किसी भी प्रकार का फंगस नहीं लगे। वैसे रूटेक्स का ज़्यादा दाम नहीं होता है, पंद्रह से बीस रुपए में ये मिल जाता है। ऑनलाइन भी भेज वो बहुत ही ईजिली अवेलेबल होता है। और अगर ये सब नहीं हो तो आप एलोवेरा का जेल ज़रूर लगा लें, क्योंकि एलोवेरा के प्लांट तो हर घर गार्डन में होता ही है। और नहीं तो दालचीनी का पाउडर लगा ले, नहीं है तो हल्दी लगा ले। तो इस तरह से आप कोई भी रूटिंग एजेंट ज़रूर लगा लें जिससे कि cutting में फंगस नहीं हो लगे। और cutting को अच्छे से थोड़ी तिरछी करके लगाइएगा जिससे लगने में आसानी होगी, और दबा दीजिएगा, छायादार जगह में रखिएगा। नेक्स्ट दोस्तों, ये कर्टेन वाइन यानी कि पर्दा बेल इसे कहते हैं, काफ़ी खूबसूरत लगता है। दीवालों के ऊपर लगाने से ये बहुत ही खूबसूरत लटकता है, हैंगिंग जैसा होता है और पूरे पर्दे के जैसा दीवार के ऊपर फैल जाता है और मानो ऐसा लगेगा कि कोई पर्दा ही लगा हो, ग्रीनरी बहुत देता है। तो इसकी cutting मुझे मिली है तो मैं इसकी cutting को लगाने आप लोगों को भी बता रही हूँ। तो इसकी cutting लगाते समय हमें इस बात का ध्यान रखना है कि जो भाग लटकता है वो उल्टी होती है ये, और ऊपर वाला भाग नीचे की ओर होना चाहिए। ये भाग उल्टी है और ये भाग सीधी है, तो हमें cutting ये नीचे की तरफ से ही लगाना है। तो बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है इसकी cutting लगाते समय। तो पत्तियों को एक्स्ट्रा हटाते चले जाइएगा और cutting लगाते समय बेहद ही सतर्क रहिएगा कि जिस भाग में टिप है तो उसमें तो आप आसानी से पहचान लेंगे और दूसरी cutting को आपको पहचानने में थोड़ी तकलीफ़ होगी। तो बहुत ही पहचान करके सीधी भाग में ही cutting लगाइएगा।
उल्टी cutting मत लगा दीजिएगा। इसकी पत्तियों को देखकर भी सीधी उल्टी की पहचान आप कर सकते हैं। तो बस सारी cutting का एक ही रूल है 45 डिग्री एंगल पे कट लेना है ताकि सरफेस एरिया बढ़ जाए और रूटिंग होने में ज़्यादा स्पेस मिले। और cutting को काट काट कर तुरंत पानी में डुबाते जाए। इससे तो आपको ये भी पता चलेगा कि कौन सा भाग नीचे रखना है और कौन सा भाग ऊपर रखना है। तो इसीलिए पानी में भी डिप करते जाने से दोनों फ़ायदा मिलता है। एक तो cutting की मॉइस्चर लॉस नहीं होती है और दूसरा कि सीधी उल्टी की पहचान होती है। तो सारे cutting मैं इसी तरह रेडी करती हूँ 45 डिग्री एंगल पे कट मार करके और सबको पानी में डुबाते जाती हूँ। और रूटिंग हार्मोन ज़रूर लगा ले या फिर एलोवेरा जेल लगा ले और उसके बाद मिट्टी में धीरे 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 करके एक एक करके सारे cutting को हमें लगाते चले जाना है। याद रखें कि हमें कभी भी एक cutting नहीं लगानी है, जितना ज़्यादा cutting हमें मिले खूब सारी cutting लगानी है। तो इस तरह से cutting को अच्छे से दबा ज़रूर दीजिएगा कि cutting हिले नहीं। cutting सक्सेस उसकी हिलने डुलने के ऊपर भी निर्भर करती है। अगर हम लोग हिला देंगे, चेक करते रहेंगे कि जड़ें बनी कि नहीं बनी, तो cutting कभी नहीं लगेगा। cutting लगाना है और हमें भूल जाना है कोने में रख कर, तो cutting ज़रूर सक्सेस होती है। cutting में कभी भी तेज़ बारिशों की छींटें नहीं पड़नी चाहिए। धीमी धीमी बारिश हो रही है तो कोई बात नहीं, तेज़ बारिशों से ये हिलने का डर रहता है cutting को, तो इसीलिए इसे साइड में रखें। नेक्स्ट दोस्तों दुरांता की cutting लगाना बताऊंगी आप सभी को। दुरांता बेहद ही खूबसूरत पौधा होता है। इससे आप गार्डन में डिफरेंट डिफरेंट टोपियरी और हेज बनाकर गार्डन को एक बेहतरीन लुक दे सकते हैं। cutting से बहुत ही आसानी से दुरांता लग जाती है। वैसे आपको गार्डन में 20 से 30 रुपए में इसके पौधे ज़रूर मिल जाएंगे, लेकिन पार्क में ईजिली अवेलेबल होता है दुरांता, तो इसलिए मैं आप लोगों को इसकी cutting लगाना बता रही हूँ। तो नीचे से 45 डिग्री एंगल पर तिरछी कट मार्क ज़रूर करिएगा और ये हार्डवुड cutting है तो नीचे स्क्रैच भी कर देना ज़रूरी होता है। तो छोटी-छोटी cutting को भी आप रेडी करके लगा सकते हैं। इसकी दो-दो इंच की cutting भी आराम से लग जाती है। 3 से 4 इंच की cutting भी लगा सकते हैं, 2 से 3 इंच की भी cutting लगा सकते हैं। काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट लुक इसे गार्डन में क्रिएट किया जाता है। तो इस तरह से सारे cutting लगने के बाद उसको एक छायादार जगह में रखें और याद रखें cutting हमेशा भुरभुरी सॉइल में लगाएं, जिससे जड़ें निकलने में आसानी होती है। तो इस तरह से मैं मुसंडा वाले पॉट में ही लगा देती हूँ। और सारे cutting को देखिए, आपने ध्यान दिया होगा मैंने वेस्ट कंटेनर में लगाई है। तो कैसी लगी आज की वीडियो आप सभी कमेंट करिएगा और एक लाइक ज़रूर करें मुझे मोटिवेट करने के लिए। वीडियो बनाने में बहुत ही मेहनत लगती है। चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। तो इसी के साथ आप लोगों से विदा लेती हूँ। बाय दोस्तों, टेक केयर, हैप्पी गार्डनिंग।